हाय गाइस, जय हिंद, welcome to my YouTube channel. दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। आज हम लोग कुछ डाटा एंट्री रिलेटेड वर्क करेंगे। जो tally के कुछ क्वेश्चंस है मेरे पास, उस क्वेश्चंस को हम tally में शॉर्ट आउट करेंगे। जैसा कि एक दोस्त का ही क्वेश्चन है, आप देख पा रहे होंगे, ये एक बिजनेस स्टार्ट किया जा रहा है जिसमें कुछ इतने सारे अमाउंट लग रहे हैं, ठीक है। तो ये कैश लगा करके और एक बिजनेस स्टार्ट किया जा रहा है जिसकी एंट्री मुझे tally में करनी है। उसके बाद गुड्स परचेस किया जा रहा है फ्रॉम डी के पाल से। तो ये गुड्स है जो बहुत सारे आइटम यहाँ पे दिख रहे हैं आपको, और ये आइटम जो है अलग अलग जीएसटी रेट पे है। तो इसे हम कैसे परचेज में एंट्री करेंगे, कैसे इसकी एंट्री हम लोग करें करने वाले हैं, क्योंकि यह रेट जो है वह बिल्कुल अलग अलग है। उसके बाद यहाँ पे वेजेस पेड किया जा रहा है दो हज़ार रुपया। वेजेस का मतलब होता है मजदूरी, तो मजदूरी किसी एम्प्लॉय को दो हज़ार रुपया पे किया जा रहा है। उसके बाद गुड्स सेल्स किया जा रहा है मिस्टर आर के नारायणा से, ठीक है। तो ये आर के नारायण जो है आपका, इनसे भी अलग अलग जीएसटी परसेंटेज पे गुड्स को सेल सोल्ड किया जा रहा है। तो इसकी एंट्री भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि इसमें जीएसटी रेट मल्टीपल्स है। तो ये एक साथ हम लोग कैसे एंट्री करेंगे। उसके बाद आपका इलेक्ट्रिक बिल कैश में पे किया जा रहा है और मोबाइल बिल भी कैश में पे किया जा रहा है। उसके बाद सैलरी पेड किया जा रहा है किसी एम्प्लॉय को, एम्प्लॉय नेम क्लियर नहीं है लेकिन सैलरी पे किया जा रहा है यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये किसी एम्प्लॉय को। तो इन सारे क्वेश्चंस को हम tally में कैसे सॉर्ट आउट करेंगे, आइए देखते हैं। एक एक करके हम इसकी एंट्री करते हैं। तो सबसे पहले tally को हम ऑन कर लेते हैं। ये मेरी tally है और इसमें बिल्कुल हम फ्रेश तरीके का एक कंपनी बनाते हैं और एकदम फ्रेश तरीके से काम करेंगे, आपको हर एक चीज़ समझ में आएगा। कंपनी एड्रेस हम डाल लेते हैं पटना। पटना डालने के बाद यहाँ से कंट्री, तो कंट्री हम यहाँ से इंडिया ले लेते हैं, इंटर करते हैं। स्टेट हम बिहार सेलेक्ट कर लेते हैं और इंटर करने के बाद फ़ोन, ईमेल, वेबसाइट, ये सब नॉर्मल डिटेल्स है तो इसे आप डाल लीजिएगा, जिसको कंटेक्ट डिटेल्स है। उसके बाद फाइनेंशियल ईयर एक चार दो हज़ार तेईस रहेगा क्योंकि हम तेईस के फाइनेंशियल ईयर में काम कर रहे हैं। और इसमें हम पासवर्ड नहीं डालते हैं because मुझे सिर्फ एंट्री करके दिखानी है, हम इसे एक्सेप्ट कर लेते हैं। दोस्तों ए बी सी के नाम से मेरे पास कंपनी एक बन चुकी है। अब इसमें हम पहला एंट्री करते हैं। तो पहला entry started business with cash का है। हम क्वेश्चंस को देखते हैं। यहाँ पे started business with cash amount है दो करोड़ दस लाख, राइट, मतलब इक्कीस पे आपका तीन तीन छः जीरो है। तो चलिए इसकी हम एंट्री करते हैं। हम आपको एक बात बता दें कि जब भी हम कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो इसकी एंट्री जो है एफ सिक्स में होती है। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि इसमें एक बिजनेस को स्टार्ट किया जा रहा है कितना, दो करोड़ दस लाख रुपया लगा करके, तो इसकी एंट्री जो होगी एफ सिक्स में होगी। हमेशा याद रखिएगा कि कोई भी बिजनेस स्टार्ट होता है तो उसकी एंट्री एफ सिक्स में होती है, रिसिप्ट में ही होती है। अब हम इसकी जर्नल एंट्री की बात करें तो डेबिट और क्रेडिट की बात करें तो ये बिजनेस पूंजी लगा करके स्टार्ट किया जा रहा है, मतलब कैश के रूप में ही सिर्फ पैसे लग रहे हैं। तो डेबिट में आपका हो जाएगा कैश, राइट, जितना भी अमाउंट है वो अमाउंट डाल लीजिएगा।
और क्रेडिट आप कैपिटल से कीजिएगा क्योंकि आप कैपिटल लगा रहे हैं, मतलब पूंजी लगा रहे हैं। तो क्रेडिट में कैपिटल हो जाएगा इतना अमाउंट और डेबिट में कैश हो जाएगा इतना अमाउंट। तो ये क्वेश्चन आपका बन जाता है और इसे आप tally में जाकर के एफ सिक्स में बना लीजिएगा। तो इस क्वेश्चन को बनाने के लिए आपको एक कैश की लेजर चाहिए और कैपिटल की लेजर चाहिए। तो जैसा कि आप जानते होंगे कि कैश का लेजर बाय डिफ़ॉल्ट पहले से बना होता है, अगर नहीं जानते हैं तो जान लें कैश का लेजर आपके tally में ऑलरेडी बना होता है। आपको सिर्फ एक ही लेजर बनाना है यहाँ पे कैपिटल के नाम से। तो चलिए हम एंट्री करने के लिए tally को ऑन करते हैं। हम tally यहाँ से खोलते हैं और एंट्री करने के लिए डायरेक्ट जाते हैं हम अकाउंटिंग वाउचर में। दोस्तों हम लेजर की बात होती है तो अल्ट सी करके हम डाटा को एंट्री कर लेंगे, अल्ट सी करके नया लेजर हम क्रिएट कर लेंगे। तो चलते हैं हम अकाउंटिंग वाउचर में, इंटर प्रेस करते हैं। इंटर प्रेस करने के बाद एफ सिक्स प्रेस करना है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है, एफ सिक्स का ऑप्शन है, तो आपके पास रिसिप्ट का वाउचर यहाँ पे आपका ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों ये रिसिप्ट का वाउचर यहाँ पे ओपन हो चुका है। अब पहले इसमें सी आर पूछ रहा है, तो सी आर की बात करें तो पहले सी आर में कैपिटल डालना है आपको, तो कैपिटल का एक लेजर बनाना पड़ेगा। तो डेट जो है वो डाल लीजिएगा आप, डेट हम फिलहाल छोड़ेंगे क्योंकि एजुकेशनल मोड है तो डेट में इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। चलिए तो हम अल्ट सी करते हैं यहीं पे और लिखते हैं कैपिटल, कैपिटल। अब ये कैपिटल का जो लेजर है वो अंडर कैपिटल अकाउंट में ही जाएगा क्योंकि कैपिटल का लेजर कैपिटल अकाउंट में जाता है। तो इस लिस्ट ऑफ ग्रुप से आपको खोजना है कैपिटल अकाउंट कहाँ पे है, तो ये है कैपिटल अकाउंट, इसे सेलेक्ट करके इंटर करना है और इसे एक्सेप्ट कर लेना है और कुछ नहीं डालना है आपको। अमाउंट डाल देना है, टू वन पे सिक्स जीरो था तो हम यहाँ पे सिक्स जीरो प्रेस कर लेते हैं, इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद डेबिट में क्या होगा, तो डेबिट में ये पैसा हम कैश से स्टार्ट कर रहे हैं बिजनेस, मतलब बिजनेस में हम कैश के रूप में पूंजी लगा रहे हैं। तो यहाँ पे हम कैश को टाइप करेंगे, इंटर करेंगे। उसके बाद नरेशन अगर लिखना चाहते हैं तो क्वेश्चन को आप लिख सकते हैं, being a start a new business, नहीं तो इसे आप एक्सेप्ट कर लें। अब दोस्तों ये एंट्री आपकी हो गई पहली एंट्री। अब चलिए दूसरी एंट्री की बात करते हैं, परचेज गुड्स। यहाँ पे गुड्स को परचेज किया जा रहा है फ्रॉम डी के पाल से। सामान का नाम यहाँ पे दिया हुआ है जो नेम ऑफ आइटम है, आपके प्रोडक्ट है। उसके बाद ये क्वांटिटी दिए हुए हैं जो ऑलरेडी पीसेज में ही होंगे, ये क्लियर नहीं किया गया है लेकिन सबको हम पीस मान लेंगे पीस में। उसके बाद रेट दिया हुआ है आर एस में, ये अमाउंट दिया हुआ है और जी एस टी जो दिया हुआ है वो इस पे दो परसेंट है, इस पे पाँच परसेंट है, एक पे पाँच परसेंट है, एक पे बारह परसेंट, अठारह परसेंट, अट्ठाईस परसेंट। तो ये अलग अलग जी एस टी रेट है। तो मल्टीपल जी एस टी रेट में हम काम करना सीखेंगे दोस्तों आज, मल्टीपल जी एस टी रेट में। तो मल्टीपल जी एस टी रेट को हम एंट्री कैसे करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों और बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आइए हम देखते हैं। पार्टी नेम क्या है, मिस्टर डी के पाल। तो मिस्टर डी के पाल से ये लोकल पार्टी है दोस्तों, लोकल पार्टी है तो हम इसमें C G S T S G S T लगाएंगे क्योंकि इसमें ये लोकल पार्टी जब भी होता है, लोकल पार्टी का मतलब सेम स्टेट, स्टेट से स्टेट, जैसे बिहार है तो बिहार की ट्रांजैक्शन बिहार में ही, ठीक है। तो हम परचेज किसी बिहार आ, मतलब राज्य से ही, बिहार राज्य के किसी भी स्थान से कर रहे हैं हम, तो वो डी के पाल ये लोकल पार्टी है, इसलिए हम C G S T S G S T पे काम करने वाले हैं इस पे, राइट।
तो ये आपका आइटम हो गया, ये क्वांटिटी, ये रेट और ये जीएसटी का रेट हो गया आपका, और पार्टी नेम डी के पाल हो गया। तो आइए हम देखते हैं। इसके लिए हम tally को ऑन करते हैं। tally ऑन करने के लिए परचेज की एंट्री करने के लिए हम परचेज को खोलेंगे, परचेज खुलेगा। सप्लायर्स इनवॉइस नंबर हम यहाँ पे डाल लेते हैं, जो भी मेरा इनवॉइस नंबर है। डेट अपना डाल लीजिएगा आप लोग। पार्टी नेम है डी के पाल, तो हम अल्ट सी करते हैं और यहाँ पे बना लेते हैं D space K space Pal, enter करते हैं। अब ये डी के पाल से हम परचेज कर रहे हैं तो इसकी लेजर संडी क्रेडिटर में जाएगी, क्योंकि यह लेनदार हो जाएगा मेरा, ठीक है, हमसे पैसा ये लेगा क्योंकि हम इससे सामान खरीद रहे हैं। तो संडी क्रेडिटर में डालेंगे, बिल बाय बिल को यस करते हुए हम इसे एक्सेप्ट कर लेंगे नॉर्मली। चलिए अब लेजर पूछेगा यहाँ पे, तो परचेज का आपको लेजर डालना है, तो अल्ट सी आपको फिर करना है और लेजर बनाना है। परचेज का लेजर बनेगा जो अंडर जाएगा आपका परचेज अकाउंट में, तो यहाँ से परचेज अकाउंट को सेलेक्ट करके इंटर करना है। इन्वेंट्री वैल्यू are affected आपका यस रहेगा, लेकिन दोस्तों इसमें जीएसटी कहीं से नहीं पूछा, because मुझे जीएसटी पे काम करना है। तो जीएसटी पे काम करना है तो आपको यहीं पे एफ इलेवन प्रेस करना है, तो आपको कंपनी का फीचर्स खुल जाएंगे। अब जीएसटी आपको मिलेगा टैक्सेशन में, तो इसके लिए एफ थ्री प्रेस करना है, एफ थ्री एफ थ्री फिर प्रेस कीजिएगा तो जीएसटी आपको दिखाई देने लगेंगे। अब दोस्तों यहाँ पे enable goods and service tax G S T का जो ऑप्शन है इसे यस करना है, फिर इंटर करना है। सेट अल्टर जीएसटी डिटेल्स को भी यस करना है, इंटर करना है। स्टेट बिहार, जीएसटी नंबर हम कुछ रैंडम ऐसे ही डाल लेते हैं जो मेरा जीएसटी नंबर है, और इसे हम इंटर करके एक्सेप्ट कर लेते हैं। फिर हम इंटर करेंगे और फाइनल एक्सेप्ट कर लेंगे, तो आपके कंप्यूटर में जीएसटी यस हो जाएगा। और यहाँ पे कुछ ऑप्शन भी आपको बढ़ गए जैसा कि आप देख रहे हैं। तो ऊपर देखिए परचेज का लेजर बनाना है, अंडर परचेज अकाउंट में जाएगा, यहाँ से type of ledger not applicable, inventory value are affected yes रहेगा। और नीचे आइएगा तो स्टेटरी इन्फॉर्मेशन में जीएसटी डिटेल्स यानी जीएसटी अप्लीकेबल अप्लीकेबल करना है, और जीएसटी डिटेल्स आपको यस नहीं करना है क्योंकि आपको कॉमन लेजर पे काम करना है, because आपको अलग अलग रेट लगाने हैं, इसलिए मेरा ये कॉमन लेजर रहेगा, तो जीएसटी डिटेल्स नो रहेगा ऑप्शन। और टाइप ऑफ सप्लाई में गुड्स को सेलेक्ट करते हुए इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों परचेज का लेजर आपका आ जाएगा, आप इंटर कीजिएगा तो नीचे में नेम ऑफ आइटम पूछा जाएगा कि कौन सा सामान आपको परचेज करना है। तो अल्ट सी करके हम यहाँ पे सामान का भी नाम बनाएंगे। तो सामान मेरा कौन सा है, तो सामान है पहले रिंग लाइट है और एलईडी लाइट है, पहले दो देखते हैं। तो यहाँ पे हम बनाते हैं R I N G ring light, L I G S T ring light, enter करते हैं। अंडर हम इसे प्राइमरी में ही डालते हैं। यूनिट ये पीस में बिकने वाला प्रोडक्ट है, तो अल्ट सी करके हम यहाँ यूनिट बनाएंगे एक पी सी एस, पूरा नाम होगा P I C इंटर करेंगे। यूनिकोड में हम पीसीएस को सेलेक्ट करेंगे, फिर इंटर करेंगे। नंबर ऑफ डेसिमल पहले जीरो रहेगा because piece में कोई दशमलव वैल्यू नहीं होता, इसलिए जीरो रहेगा, और इसे इंटर करेंगे। जीएसटी एप्लीकेबल करेंगे, जीएसटी डिटेल्स को हम यहाँ पे यस करेंगे। यस करने के बाद यहाँ पे कैलकुलेशन ऑन वैल्यू, टैक्सेबिलिटी में हम यहाँ से टैक्सेबल सेलेक्ट करेंगे और इस पे टैक्स लगाना है दो परसेंट, राइट, दो परसेंट। तो हम इसमें टैक्स लगाते हैं ऑल ओवर दो परसेंट, जिसमें एक एक परसेंट सी जी एस टी और एस जी एस टी हो जाएगा, case zero percent. Type of supply में गुड्स रखते हुए इसे हम एक्सेप्ट करेंगे। दोस्तों हम क्वेश्चन के अनुरूप ही काम कर रहे हैं। अब इसमें क्वांटिटी देखना है, क्वांटिटी है एक सौ पचहत्तर पीस, रेट है पचास के रेट से, तो एक सौ पचहत्तर पीस हम नंबर क्वांटिटी डालते हैं, रेट पचास के रेट से डालते हैं, अमाउंट ऑटोमेटिक आ जाएगा। इंटर करते हैं। अब दूसरा प्रोडक्ट देखते हैं, तो दूसरा प्रोडक्ट है रेड एलईडी लाइट। तो अल्ट सी करते हैं और बनाते हैं एलईडी लाइट, इंटर करते हैं। इंटर करने के बाद अंडर हम इसे प्राइमरी में ही डालेंगे, यहाँ पे यूनिट में पीसीएस डालेंगे, जीएसटी एप्लीकेबल रखेंगे, डिटेल्स को फिर यस करेंगे। यस करने के बाद यहाँ पे ऑन वैल्यू, टैक्सेबिलिटी में हम टैक्सेबल को सेलेक्ट करेंगे, इंटर करेंगे। उसके बाद इंटीग्रेटेड टैक्स इस पर पाँच परसेंट लगाना है, तो इस पर हम पाँच परसेंट टैक्स लगाएंगे, जिसमें अढ़ाई अढ़ाई परसेंट ऑटोमेटिक हो जाएगा, केस जीरो, और टाइप और सप्लाई में गुड्स रखते हुए इसे हम एक्सेप्ट करेंगे। अब दोस्तों मुझे चेक करनी है क्या चीज़ कि इसकी क्वांटिटी कितनी है, तो क्वांटिटी सौ पीस, रेट एक सौ दस के रेट से। तो चलिए क्वांटिटी डालते हैं हम हंड्रेड पीस, रेट एक सौ दस के रेट से, इंटर करेंगे, अमाउंट आ जाएगा। फिर इंटर करेंगे, जब यहाँ आएंगे तो अल्ट सी बटन प्रेस करेंगे और जो नेक्स्ट आइटम है वो है मेरा होम थिएटर। तो चलिए होम थिएटर डाल लेते हैं। उसके बाद इंटर करेंगे, इंटर करने के बाद अंडर इसे भी हम प्राइमरी में डालेंगे, यूनिट यहाँ से पीसीएस को सेलेक्ट करेंगे, जीएसटी एप्लीकेबल डिटेल्स को यस करेंगे, ऑन वैल्यू टैक्सेबिलिटी यहाँ से टैक्सेबल सेलेक्ट करेंगे और इसमें भी पाँच परसेंट रेट लगाना है तो पाँच percent, case zero, supply goods और इसे एक्सेप्ट करेंगे। क्वांटिटी देखते हैं तो क्वांटिटी इसकी जो वैल्यू है वो है एक सौ पच्चीस पीस छः हज़ार के रेट से, पाँच परसेंट है, एक सौ पच्चीस पीस छः हज़ार के रेट से, पाँच परसेंट इसमें टैक्स है, इंटर करते हैं। उसके बाद फिर हम अल्ट सी प्रेस करते हैं और अगला प्रोडक्ट देखते हैं। अगला प्रोडक्ट है वुडन फ्रेम, फ्रेम है पैंतालीस पीस बारह सौ के रेट से, इस पर बारह परसेंट जीएसटी है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर डब्ल्यू डबल ई डी, सिर्फ वुडन ही लिख लेते हैं हम, आप पूरा नाम लिखिएगा क्योंकि टाइम थोड़ा कम लगे। Under primary units P C S, G S T applicable, details को हम यस करेंगे, ऑन वैल्यू टैक्सेबिलिटी यहाँ से टैक्सेबल सेलेक्ट करेंगे, इंटीग्रेटेड टैक्स बारह परसेंट है तो इस पर बारह परसेंट डालेंगे और यहाँ से गुड्स डालते हुए हम एक्सेप्ट करेंगे। तो बारह परसेंट टैक्स के साथ इसमें जो है वो क्वांटिटी पैंतालीस और बारह सौ पचास का रेट है, तो क्वांटिटी हम पैंतालीस डालते हैं और रेट ट्वेल्व फिफ्टी डाल करके इंटर करते हैं।
और इसे हम आगे बढ़ते हैं। फिर अल्ट सी बटन प्रेस करते हैं और अगला प्रोडक्ट देखते हैं। अगला प्रोडक्ट है आपका यहाँ पे लैपटॉप, पचहत्तर पीस पैंतीस हज़ार के रेट से अठारह परसेंट जी एस टी है। तो चलिए हम यहाँ पे टाइप कर लेते हैं L A P T O P laptop. Under primary unit हम पी सी एस, सब पीस में बिकने वाला सामान है और यहाँ से हम जी एस टी एप्लीकेबल करेंगे। डिटेल्स को फिर से यस करेंगे, ऑन वैल्यू टैक्सेबिलिटी को टैक्सेबल अठारह परसेंट टैक्स, नौ नौ परसेंट, केस जीरो परसेंट, सप्लाई में गुड्स, और इसे हम एक्सेप्ट करते हैं। क्वांटिटी इसका देखते हैं तो क्वांटिटी है पचहत्तर पीस पैंतीस हज़ार के रेट से। तो चलिए हम यहाँ पर डाल लेते हैं पचहत्तर हज़ार, इंटर करते हैं पैंतीस हज़ार के रेट से, इंटर कर लेते हैं तो ये अमाउंट आ जाता है। उसके बाद फिर हम अल्ट सी बटन को प्रेस करते हैं और अल्ट सी बटन प्रेस करने के बाद अगला हम यहाँ पे प्रोडक्ट बना लेते हैं जिसका नाम है एप्पल मोबाइल, पंद्रह पीस पचास हज़ार के रेट से अट्ठाईस परसेंट टैक्स। तो चलिए हम बना लेते हैं A double P L E, Apple mobile है, इंटर करते हैं। Under primary unit P C S, G S T applicable, G S T details को हम यहाँ से यस करेंगे। फिर ऑन वैल्यू टैक्सेबिलिटी में टैक्सेबल को सेलेक्ट करेंगे, अट्ठाईस परसेंट टैक्स डालेंगे जिसमें चौदह चौदह हो जाएगा, सप्लाई गुड्स, और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अब क्वांटिटी देखते हैं तो क्वांटिटी पंद्रह पीस पचास हज़ार के रेट से है तो पंद्रह पीस डाल लेते हैं और पचास हज़ार डाल लेते हैं, इंटर करते हैं। तो दोस्तों टोटल प्रोडक्ट यहाँ पे इंटर हो चुके हैं, लेकिन इसमें जी एस टी अभी चार्ज करना है, सब पे अलग अलग है, तो हम एक बार इंटर करेंगे। अब नेक्स्ट प्रोडक्ट नहीं है तो एक बार इंटर करना है और फिर से आपको अल्ट सी से लेजर बनाना है। तो अब बनेगा C G S T at the rate of, at the rate छोड़ते हैं हम डायरेक्ट सिक्स परसेंट लिखते हैं, सिक्स परसेंट। तो C G S T six percent का लेजर बनेगा, अंडर जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेज में, इंटर करना है, यहाँ से जी एस टी सेलेक्ट करना है और सी बनाया है। सी का मतलब होता है सेंट्रल, जब भी सी बनेगा तो सी बनेगा, तो यहाँ से हम सेंट्रल। तो दोस्तों हम पहले शुरू वाला से ही स्टार्ट कर लेते हैं, दो परसेंट से, छः परसेंट तो है भी नहीं, दो परसेंट से स्टार्ट करते हैं, तो दो परसेंट डालते हैं यहाँ पे, सिक्स परसेंट नहीं लिखते हैं हम, इसको थोड़ा सा बैक जाते हैं और टाइप कर लेते हैं सी जी एस टी दो percent, enter duties and taxes, G S T, C G S T यानी सेंट्रल टैक्स, और यहाँ से दो परसेंट का आधा डालना पड़ेगा आपको, एक परसेंट, ठीक है, इंटर करना है। उसके बाद राउंडिंग मेथड not applicable और इंटर करके आगे बढ़ना है। अब यहाँ पे दोस्तों मुझे थोड़ी सी चेंजिंग करनी पड़ेगी कि ये एक परसेंट ही होगा सी जी एस टी, यहाँ पे लिखना, ये परसेंटेज ऐसे एक ही काटा है, लेकिन थोड़ा सा हम इसको मॉडलिंग कर लेते हैं। इसे बैक जा करके कंट्रोल इंटर करेंगे, आपको लिखना है सी जी एस टी एक परसेंट, क्योंकि दो का आधा ही हो जाएगा तो हम एक परसेंट ही टाइप करेंगे, यहाँ पे इंटर करेंगे, बाद बाकी सब कुछ वही रहेगा, कोई चेंजिंग नहीं है। यहाँ पे एक परसेंट आपको लिखना है, एक परसेंट इंटर करना है। तो ये ऑटोमेटिक ये जो है कि जो भी ये पैसा है इसका एक परसेंट यहाँ कट गया, eight seven zero five zero इसका, इस पैसा, क्योंकि इसी पे सिर्फ दो परसेंट चार्ज लगा है। उसके बाद इंटर करना है, फिर अल्ट सी करना है और एस जी एस टी बनाना है, same process S G S T. ये एक परसेंट यहाँ पे आपको लिखना पड़ेगा ताकि पता चले, तो हम एक परसेंट लिखेंगे।
S G S T ये भी अंडर जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेज में, यहाँ से जी एस टी और स्टेट लेंगे एस जी एस टी में, यहाँ से परसेंटेज ऑफ कैलकुलेशन एक होगा, राउंडिंग मेथड not applicable और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। फिर एंटर करेंगे, अल्ट सी बटन प्रेस करेंगे, उसके बाद बनाएंगे हम सी जी एस टी कितना परसेंट, पाँच परसेंट है तो टू पॉइंट फाइव परसेंट, आधा करके बनाना होता है तो two point five percent. Enter करेंगे ड्यूटीज एंड टैक्सेस, यहाँ से जी एस टी सी है तो central percentage two point five और इंटर करेंगे तो ये टू पॉइंट फाइव जिस पे भी टैक्स है वो कट जाएगा आपका। फिर इंटर करेंगे, अल्ट सी करेंगे और यहाँ पे बनाएंगे S G S T two point five percent. फिर इंटर करेंगे duties and taxes G S T, S है तो स्टेट टैक्स सेलेक्ट कीजिएगा, परसेंटेज हो जाएगा टू पॉइंट फाइव, इंटर करेंगे, राउंडिंग मेथड not applicable और इसे हम एक्सेप्ट करेंगे तो टू पॉइंट फाइव जिस पे भी अढ़ाई परसेंट टैक्स है वो अढ़ाई परसेंट टैक्स आपका कट जाएगा। उसके बाद इंटर करेंगे, पाँच परसेंट दो जगह है तो दो दो आइटम पे पाँच परसेंट टैक्स कटा है। उसके बाद फिर अल्ट सी प्रेस करेंगे, बनाएंगे S G S T at the rate of कितना परसेंट, बारह परसेंट है एक में शायद, पाँच परसेंट वाला हो गया। उसके बाद बारह परसेंट, अठारह और अट्ठाईस, तो बारह का आधा छः परसेंट। इंटर करेंगे, ये चला जाएगा आपका ड्यूटीज एंड टैक्सेज में, यहाँ से जी एस टी को सेलेक्ट करेंगे, सी है तो central percentage six, rounding method not applicable और इसे हम एक्सेप्ट करेंगे। फिर इंटर करेंगे, अल्ट सी करेंगे, बनाएंगे एस जी एस टी छः percent, enter duties and taxes, G S T, state tax percentage हो जाएगा six, enter, rounding method not applicable और इसे हम एक्सेप्ट करेंगे। फिर इंटर करेंगे, फिर अल्ट सी करेंगे, बारह का हो गया, अब अठारह का बनाना है, नौ नौ, तो सी जी एस टी नौ परसेंट। इंटर करेंगे, duties and taxes, G S T C है तो सेंट्रल नौ percent, rounding method not applicable और इसे एक्सेप्ट करेंगे तो जिस पे भी नौ परसेंट टैक्स था वो नौ परसेंट कट जाएगा। उसके बाद फिर अल्ट सी करेंगे, एस जी एस टी नौ परसेंट, इंटर करेंगे, ये ड्यूटीज एंड टैक्सेस में जाएगा, जी एस टी को सेलेक्ट करेंगे, एस है तो स्टेट टैक्स नाइन परसेंट और rounding method not applicable, then accept. फिर इंटर करेंगे, अल्ट सी प्रेस करेंगे, अब चौदह परसेंट का बनाएंगे, सी जी एस टी चौदह परसेंट, अट्ठाईस का आधा चौदह चौदह, तो duties and taxes G S T C है तो सेंट्रल परसेंटेज कितना, तो चौदह, राउंडिंग मेथड not applicable और इसे हम एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद फिर अल्ट सी प्रेस करेंगे, एस जी एस टी चौदह परसेंट, ड्यूटीज एंड टैक्सेस में जाएगा, जी एस टी को सेलेक्ट करेंगे, टाइप हो जाएगा स्टेट टैक्स, परसेंटेज चौदह, राउंडिंग मेथड नॉर्मल और एक्सेप्ट। तो दोस्तों यहाँ पे सारे टैक्स कट चुके हैं, सारे टैक्स हम अप्लाई कर लिए हैं। अगर इस टैक्स के बारे में डिटेल जानना है कि किस आइटम पे कितना टैक्स लगा हुआ है तो इसके लिए आपको यहाँ पे टैक्स एनालिसिस का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद अल्ट और एफ वन प्रेस कीजिए, डिटेल दिखेगा, या फिर यहाँ पे भी एक ऑप्शन है अल्ट एफ वन डिटेल्स का ऑप्शन, तो इस पर भी क्लिक कीजिएगा तो डिटेल दिखेगा। अब ज़रा आप ध्यान से देखिए, ये R N G ring light है, जो भी रिंग लाइट पे एक परसेंट कटा हुआ है, मतलब ये एक एक परसेंट कटा हुआ है C G S T S G S T. और ये एल ई डी लाइट है उस पर अढ़ाई अढ़ाई परसेंट यानी आपका पाँच परसेंट का आधा आधा C G S T S G S T कटा हुआ है। होम थिएटर पे भी, भी अढ़ाई अढ़ाई परसेंट। उसके बाद उलेन जो भी है आपका उस पर छः परसेंट छः परसेंट बारह परसेंट टैक्स कटा हुआ है। और लैपटॉप पे नौ नौ परसेंट यानी अठारह परसेंट टैक्स कटा हुआ है। उसके बाद एप्पल मोबाइल है उस पर चौदह परसेंट, यहाँ पे मोड पे क्लिक कीजिएगा, नहीं दिखाई दे रहा है, तो ये चौदह चौदह परसेंट आपका कटा हुआ है। तो ये सारे टैक्सेस आपको यहाँ पे दिखाई देंगे कि किस आइटम पे कितने सारे टैक्सेस कटे हुए हैं। फिर हम स्किप से बैक जाएंगे, अगर इसे एक्सेप्ट करना है तो एक्सेप्ट कर लीजिए, प्रिंट करना है तो प्रिंट बटन पे क्लिक कीजिए और यहाँ से प्रिंट आउट निकाल लीजिए, नहीं तो आप फाइनली इसे इंटर करके कंट्रोल ए बटन से सेव कर दीजिए, तो ये आपका एंट्री पास हो जाएगा। अब दोस्तों आपको अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका वेजेस पेड किया जा रहा है दो हज़ार रुपया। वेजेज, ये सामान सोल्ड भी करना है दोस्तों, चलिए कोई बात नहीं। वेजेस पेड किया जा रहा है दो हज़ार रुपया, तो वेजेस दो हज़ार रुपया हम कैसे पे करेंगे? वेजेस मजदूरी चार्ज है तो इसे हम पेमेंट में जाएंगे, क्लिक करेंगे, पहले डी आर पूछेगा तो अल्ट सी करके हम लेजर बनाएंगे W A ji E S के नाम से वेजेज। ये वेजेज इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाता है क्योंकि यह खर्चा है तो इसे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में डालिएगा। और जी एस टी इसमें not applicable कीजिएगा क्योंकि इसमें जी एस टी की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर इंटर करके हम इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। दो हज़ार रुपया तो दो हज़ार डाल लेते हैं, ये पैसा कैश में पे हो रहा है तो कैश को डालते हुए इसे इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे, तो ये क्वेश्चन आपका बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है गुड्स सोल्ड, सामान बेचना है आपको मिस्टर आर के नारायण से, ठीक है, आर के नारायण से, तो यही सामान आपको बेचना है कुछ इस क्वांटिटी में। तो चलिए हम यहाँ पे देख लेते हैं ये सेल्स करने के लिए। तो सेल्स करने के लिए आपको एफ एट प्रेस करना है, सेल्स का बॉक्स खुलेगा, रेफरेंस नंबर यहाँ पर डाल लेते हैं, जैसे पहला नंबर है तो पहला, पार्टी नेम अल्ट सी करते हैं और यहाँ पे हमें नाम लिख लेते हैं आर के नारायण, इंटर कर लेते हैं। ये अंडर डालेंगे सन्ड्री डेटर्स में क्योंकि इसे हम सामान बेचेंगे तो सन्ड्री डेटर्स में डालना है। बिल बाय बिल को यस रखते हुए इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। जी एस टी यहाँ पे अगर आर के नारायण के पास है डिटेल्स तो इसको यस करके डाल लीजिए, उसमें जी एस टी नंबर जो उसका जी एस टी नंबर है, नहीं है तो आप ऐसे भी छोड़ सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इंटर करके हम इसे आगे बढ़ेंगे। लेजर हम सेल्स का डालेंगे तो अल्ट सी करके हम लेजर बनाएंगे एक सेल्स के नाम से। ये सेल्स का लेजर अंडर जाएगा सेल्स अकाउंट में, तो सेल्स अकाउंट को सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद इन्वेंट्री वैल्यू और इफेक्टेड नो रहेगा, ये भी not applicable रहेगा। जी एस टी अप्लीकेबल रहेगा, डिटेल्स आपका नो रहेगा। सप्लाई में गुड्स डालेंगे और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अब सामान यहाँ देखते हैं कि क्या क्या सामान आपको कितना कितना बेचना है।
तो चलिए हम यहाँ पे देख लेते हैं। रिंग लाइट है एक सौ संतावन पीस पचहत्तर के रेट से दो परसेंट चार्ज लगाना है, ठीक है। तो ये चीज़ हम कर लेते हैं। एल ई डी लाइट है आपका तिरानवे एक सौ चालीस के रेट से पाँच परसेंट, होम थिएटर एक सौ अठारह पीस पचहत्तर सौ के रेट से पाँच परसेंट, वुलन पे भी आपको बारह परसेंट और लैपटॉप है इकतालीस हज़ार पाँच सौ अठारह परसेंट और एप्पल मोबाइल पचपन हज़ार तीन सौ का अट्ठाईस परसेंट। तो चलिए हम इसे फटाफट एंट्री कर लेते हैं। इसमें वही चीज़ करना है जो आपके पास सामान है, तो ले लेते हैं यहाँ से, सब कुछ मेरे पास बना हुआ है। तो हम पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं रिंग लाइट से ही, जो है आपका एक सौ संतावन piece, one five seven piece enter कर लेते हैं। रेट हम यहाँ डाल लेते हैं सेवेंटी फाइव के रेट से और इंटर कर लेते हैं। सेकेंड आइटम हम यहाँ से ले लेते हैं L E D light, L press करेंगे ऑटोमेटिक आ जाएगा एल ई डी लाइट। कितना क्वांटिटी है तो नाइन्टी थ्री पीस है, इंटर कर लेते हैं। रेट एक सौ चालीस के रेट से एक सौ चालीस डाल लेते हैं, अमाउंट आ जाएगा, फिर इंटर करते हैं। उसके बाद होम थिएटर हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं, यह है आपका एक सौ अट्ठारह पीस, इंटर करते हैं पचहत्तर सौ के रेट से, तो पचहत्तर सौ रेट डालते हैं और इंटर कर लेते हैं। होम थिएटर के बाद आपका जो है वुडन है, इसे सेलेक्ट कर लेते हैं और सेलेक्ट करने के बाद इसकी क्वांटिटी अगर हम देखें तो ये क्वांटिटी है ट्वेंटी नाइन पीस, इंटर करते हैं। रेट देखते हैं तो रेट हो जाता है इसका वन फाइव डबल नाइन, पंद्रह सौ निन्यानवे पीस, पंद्रह बारह परसेंट टैक्स है इस पर। उसके बाद हम लैपटॉप यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं, तो लैपटॉप को सेलेक्ट कर लेते हैं, इंटर करते हैं। लैपटॉप इसमें बासठ पीस आपको सोल्ड करना है, रेट है आपका इकतालीस पाँच सौ, इंटर, अमाउंट आ जाएगा ऑटोमेटिक। उसके बाद आपका एप्पल का मोबाइल है, इंटर करना है, वो आपका सात पीस है, रेट आपका पचपन तीन सौ है, इंटर कर लेना है। तो ऑटोमेटिक सब कुछ यहाँ पे आपका एडजस्टेबल हो जाएगा। फिर इंटर करना है और एक एक करके आप सबका जीएसटी चार्ज कर लीजिए। तो पहले सी जीएसटी एक परसेंट, उसके बाद एस जीएसटी एक परसेंट, अब बिल्कुल आसान हो जाएगा बनाना। उसके बाद सी जीएसटी सेकंड वाला पे है अढ़ाई परसेंट, इंटर, फिर एस जीएसटी अढ़ाई परसेंट है। बस केवल चूज करके आप डालते रहना है। उसके बाद अगला है सी जीएसटी अढ़ाई के बाद आपका है सी जीएसटी पाँच परसेंट, छः देना था, चलिए कोई बात नहीं, अंदर तो छः ही होगा, हम इसको देख लेते हैं। ये सिक्स ही है, अढ़ाई पाँच का ही है, ये एक्स्ट्रा लेजर बना हुआ है, छः परसेंट यहाँ है मेरे पास, C G S T six percent, तो C G S T six percent, पाँच परसेंट वाला को नहीं डालिएगा, छः सिक्स परसेंट इंटर कीजिएगा। उसके बाद एस जीएसटी फिर सिक्स परसेंट खोजिए, S G S T six percent ये बना हुआ है, इंटर करेंगे। उसके बाद सी जीएसटी सिक्स के बाद नाइन परसेंट है, तो C G S T nine percent enter, उसके बाद S G S T nine percent, उसके बाद फिर एक सी जीएसटी होगा आपका चौदह percent, C G S T चौदह परसेंट ये ले लेते हैं, इंटर, उसके बाद एस जीएसटी चौदह परसेंट, चलिए इंटर कर लेते हैं। तो सारे टैक्सेस भी इसमें लग गए। इंटर करेंगे, अगर देखना चाहते हैं तो टैक्स एनालिसिस में जाइए, प्रेस कीजिए, अल्ट एफ वन प्रेस कीजिए, यहाँ से डिटेल्स आपको दिखाएगा। देखिए एक एक परसेंट, अढ़ाई अढ़ाई परसेंट, अढ़ाई अढ़ाई परसेंट, छः छः परसेंट, नौ नौ परसेंट और चौदह चौदह परसेंट। तो ये सारे चीज़ आपको यहाँ पे लगे हुए हैं, ठीक है। ये आपको यहाँ पे टोटली दिखाई दे रहा है। इसे हम इंटर कर लेते हैं और इंटर करने के बाद फाइनल हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो ये सेल्स का ट्रांजैक्शन हो जाता है। अब दोस्तों अगला क्वेश्चन है आपका, इलेक्ट्रिक बिल कैश में पे किया जा रहा है। तो पेमेंट में हम जाएंगे, यहाँ से इंटर करेंगे, अल्ट सी से इलेक्ट्रिक बिल का हम एक लेजर बनाएंगे, ई एल ई सी लिख लेते हैं इलेक्ट्रिक। ये अंडर जाएगा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में क्योंकि यह खर्चा होता है, तो indirect expenses bill by bill यहाँ से नो रहेगा। ये सारे ऑप्शन जी एस टी भी not applicable रहेंगे क्योंकि इलेक्ट्रिक बिल पे जी एस टी नहीं देना है मुझे। इंटर करना है, कितना रुपया है, तो ये पैसा है दोस्तों इलेक्ट्रिक बिल बीस अस्सी, टू जीरो एट जीरो रुपया। इंटर कर लेते हैं, पैसा कैश में पे हो रहा है तो कैश को सेलेक्ट करके एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो ये क्वेश्चन आपका बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है मोबाइल बिल पे किया जा रहा है five nine nine rupees. Same चीज़ है, यहाँ पे अल्ट सी करके लेजर बनाइए, M O B I L E mobile bill, enter कीजिए, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस सब कुछ यहाँ नो रहेगा, इनडायरेक्ट not applicable, और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। फाइव नाइन नाइन रुपीज़, तो पाँच सौ निन्यानवे रुपया हम इसे कैश में पे कर रहे हैं, कैश सेलेक्ट करके एक्सेप्ट कर लेंगे। ये क्वेश्चन बन जाएगा। अगला क्वेश्चन है सैलरी पेड पाँच हज़ार रुपया। चलिए सेम प्रोसेस है आपका, डेट वगैरह आप लोग अपना डाल लीजिएगा, डेट की कोई ज़रूरत नहीं है मुझे। तो हम यहाँ पर सैलरी पे कर रहे हैं तो अल्ट सी से लेजर बनाएंगे हम सैलरी का, इंटर करेंगे, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जाएगा क्योंकि ये भी खर्चा है। जी एस टी not applicable होगा क्योंकि सैलरी पे जी एस टी की कोई मतलब नहीं है। अमाउंट कितना है फाइव थाउजेंड, फाइव थाउजेंड आकर के कैश पेमेंट कर रहे हैं तो कैश को सेलेक्ट करते हैं हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो ये क्वेश्चन भी बन जाता है। तो दोस्तों ये सारे क्वेश्चंस मैंने सॉर्ट आउट कर दिए, सारे क्वेश्चंस बना दिए। इस तरह से आप सारे क्वेश्चंस को आसानी से बना पाएंगे। अगर इस क्वेश्चन को देखना चाहेंगे तो हम डिस्प्ले में जाकर के इंटर करेंगे, डेबुक में जाकर के इंटर करेंगे और देख सकते हैं। कोई गलती वगैरह भी है तो यहाँ से आसानी से आप सुधार सकते हैं। बैलेंस शीट वगैरह देखना है तो बैलेंस शीट पे जाएंगे, इंटर करेंगे तो अल्ट एफ वन करेंगे, डिटेल आपको यहाँ पे बैलेंस शीट भी दिखाएगा। तो इस तरह से दोस्तों हम इन सारे क्वेश्चंस को सॉर्ट आउट किए, आप भी आसानी से कर पाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसी तरह का एजुकेशनल वीडियो आपको हमेशा मिलता रहे। फिर मिलता है दोस्तों किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।